Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. तो गाइस आज हम लोग Important Places in News 2020 का दूसरा वीडियो कवर करने वाले हैं। आपको पता होगा अभी रिसेंटली इस सीरीज़ को स्टार्ट किया गया है। अभी इसका जो यहाँ पे पहला वीडियो था वो मैंने 6 सितंबर को अपलोड किया था। हम लोग इन पर्टिकुलर वीडियोज़ के अंदर जो सितंबर के मंथ में इंपॉर्टेंट प्लेसेस न्यूज़ में है उन्हीं न्यूज़ को कवर कर रहे हैं। आज हम लोग इस वीडियो में पिछले सप्ताह की न्यूज़ को कवर करेंगे और उससे पहले की जो भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं वो सब भी मैं इसके अंदर कवर करने वाला हूँ। तो मतलब कि 1 सितंबर से लेकर 6 सितंबर तक जितने भी इंपॉर्टेंट प्लेसेस थे उसका वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है। आप लोग important places in news by Deepak Yadav Education करके टाइप करना, आपको वीडियो मिल जाएगा। अब यहाँ पर 6 सितंबर के बाद से, अब 6 सितंबर से 17 सितंबर तक जितने भी इंपॉर्टेंट प्लेसेस न्यूज़ में है वो सब हम लोग यहाँ पर कवर करने वाले हैं, क्योंकि बीच में कुछ खास इंपॉर्टेंट प्लेसेस न्यूज़ में नहीं थी, ठीक है ना। तो थोड़ी थोड़ी यहाँ पर न्यूज़ निकल कर आ रही थी, वो सब आपके सामने कलेक्ट कर कर मैं प्रेजेंट करने वाला हूँ। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, ये वीडियो आपको UPSC और स्टेट पीएससी दोनों में ही बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। तो चलो शुभारंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ लिंक के नाम से एक लिंक दिया गया है, उस लिंक के थ्रू आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल तक पहुँच जाओगे। अगर इस तरीके से आपको ये टेलीग्राम चैनल नहीं मिलता है तो एक बहुत सिंपल तरीका है, डायरेक्टली टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा। यहाँ से आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। साथ ही साथ में अगर आप लोग मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पर जाना और वहाँ पर जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको ये प्रोफाइल मिलेगा। यहाँ पे कनेक्ट कर कर अपनी क्वेरीज को मेरे साथ में डिस्कस कर सकते हो। चलो फिर कवरेज को स्टार्ट करें, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों के साथ में एक छोटी सी बात करना चाहूँगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बात है। जैसा आपको पता होगा UPSC के जो मेंस के एग्जामिनेशंस हैं वो यहाँ पर चल रहे हैं। एसए का पेपर हो चुका है, जीएस पेपर नंबर वन जो है वो यहाँ पर हो चुका है। अब जीएस पेपर नंबर वन जो है ना वो काफ़ी इंटरेस्टिंग सा पेपर आपको देखने को मिला। फिर उसके बाद में जीएस पेपर नंबर टू आपने देखा होगा, बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपने देखा, इंटरनेशनल रिलेशंस के काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं और वो सारे क्वेश्चंस वो हैं जो कि हम लोगों ने अपने वीडियोस के अंदर कवर कर रखे हैं। अगर 20 क्वेश्चंस हैं तो उसमें से 10 के आसपास तो आपको स्टैटिक पार्ट से देखने को मिलेगा, लेकिन बाकी जो करंट अफेयर वाले क्वेश्चंस हैं वो सब हम लोगों ने कवर किए हुए हैं। उसको लेकर मैं प्रॉपर एक एनालिसिस का वीडियो बनाऊंगा और मैं आपको दिखाऊंगा कहां कहां से क्वेश्चन आए और हम लोगों ने किन किन तारीखों को वो पढ़ा है। वीडियोस भी आपको दिखाऊंगा कि किन किन वीडियो के अंदर हम लोगों ने डिस्कशन किया हुआ है, ठीक है ना। तो काफ़ी अच्छा पेपर था, ऐसा नहीं था कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा टफ हो टफ हो और ऐसा भी नहीं था कि यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा हल्का हो, एक मॉडरेट लेवल का कह सकते हैं। बहुत कुछ ऐसी जानकारी भी थी जो कि स्टैटिक पोर्शन से पूछी गई है। अगर आपने स्टैटिक बहुत अच्छे से तैयार किया हुआ था, आराम से यहाँ पर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते थे।
और बाकी करंट इश्यूज़ के बहुत नॉर्मल वाले क्वेश्चंस थे, आई टू you to को लेकर था, प्रेसिडेंट का इलेक्शन यहाँ पे चर्चा में थे तो वो पूछ लिया गया। हाँ, एक बात और, जो पेपर आपने देखा है जीएस पेपर नंबर टू का, उसमें देखो प्रेसिडेंट इलेक्शन को लेकर एक क्वेश्चन है। कौन सा क्वेश्चन है? मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, है ना। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के अंदर क्या लिखा, क्या बोला गया है? Critically examine the procedures through which president of India and France are elected. अब भाई आपसे पूछ क्या लिया गया, देख रहे हो कि फ्रांस के प्रेसिडेंट का इलेक्शन कैसे होता है और इंडिया के प्रेसिडेंट का इलेक्शन कैसे होता है, क्योंकि इंडिया के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन न्यूज़ में थे, साथ ही साथ फ्रांस के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन भी न्यूज़ में थे, आपको याद आ रहा होगा। और आप लोग वीडियो जो है यूट्यूब पर छान मारोगे आपको नहीं मिलेगा फ्रांस के इलेक्शन के बारे में, है ना। एक आध ही होगा जो कि वीडियो अपलोड होगा कि हाँ फ्रांस के अंदर प्रेसिडेंट के कैसे इलेक्शन होते हैं, लेकिन मैं आपको वो वीडियो दिखाऊंगा जहां पे हम लोगों ने लगभग दो बार फ्रांस के इलेक्शन कवर किए हैं। आपको याद भी आ रहा होगा कि मैंने बताया है अलग अलग शिफ्ट में होते हैं, देखिए दो दो शिफ्ट में होते हैं, मैंने अलग अलग तरीके से आपको बताया हुआ है फ्रांस के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के बारे में। मैं आपको वीडियो भी शेयर करूंगा कि कौन सी तारीख का वीडियो, उसका कटआउट निकाल के मैं दिखाऊंगा। तो एक प्रॉपर एनालिसिस का थोड़ा सा वेट करो यार, मेरा शेड्यूल थोड़ा सा बिजी चल रहा है, वरना आज एक इंटरेस्टिंग एनालिसिस मैं लेकर आता। थोड़ा सा वेट कर लेना, मैं आपके सामने एक वीडियो प्रेजेंट करूंगा डेफिनेटली, जिससे कि आपको और मोटिवेशन मिलेगा और हेल्प मिलेगी। और आप लोग जैसे कि बहुत सारे मेरे पास मैसेज कर चुके हो कि सर बहुत अच्छा पेपर लग रहा है हमें, हमने जो भी पढ़ा है अभी तक वीडियो से वो सब आया है। देखो ऐसा है, अगर आप थोड़ा मन लगा के देख रहे हो, पढ़ रहे हो, तो आराम से वही चीज़ें आएंगी जो भी करंट इशू में है, है ना। ऑब्वियस ही बात है, जो करंट अफेयर है, जो न्यूज़ में चल रहा है, वो पूछा जाएगा, भले घुमा के पूछा गया है लेकिन पूछा वही जाएगा। बाकी यार जिस प्रकार से आप सभी लोग के प्यारे प्यारे मैसेज आ रहे हैं, सभी लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। और बिल्कुल परेशान ना होना, जैसे मुझे समय मिलेगा मैं बिल्कुल एक वीडियो अपलोड करूंगा। अभी थोड़ा सा ज़्यादा शेड्यूल बिजी है तो उसकी वजह से मैं थोड़ा सा खुद परेशान हूँ, वरना आपको पता है ऐसा होता नहीं है, ठीक है ना। और उस मोटिवेशन की वजह से ही, आप लोगों के मोटिवेशन की वजह से ही यहाँ पर मैं आज इस वाले वीडियो को भी रिकॉर्ड कर पा रहा हूँ। चलो फिर स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग इंपॉर्टेंट प्लेसेस के अंदर सबसे पहला प्लेस देखने वाले हैं, वो है कतर। मैंने आपको रिसेंटली the Hindu के अंदर बोला भी था, कतर को देख लेना अच्छे से मैप में जाकर। तो कतर न्यूज़ में पहली बात ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि रिसेंटली यहाँ पर क्या हुआ है ना कि कतर ने एक वर्चुअल नेटवर्क मीटिंग को ऑर्गेनाइज किया है, जो कि ज्योग्राफिकल इंडिकेटर प्रोडक्ट्स को लेकर होगा। तो यहाँ पर सेंटर ने इस मीटिंग को लॉन्च किया है कतर के साथ में, जिस वजह से ये न्यूज़ में बना हुआ था। अब करना क्या है, आपको यहाँ पर कतर के बारे में पढ़ लेना है। ये चीज़ तो पूछी नहीं जाने वाली, लेकिन कतर की लोकेशन ज़रूर से पूछी जाएगी। तो कतर की लोकेशन देखोगे तो एग्जैक्टली आपको यहाँ पर सऊदी अरेबिया नज़र आएगा, इधर यूएई नज़र आएगा, इधर आपको छोटा सा कतर देखने को मिलेगा। अभी मैं इसको जूम करके दिखाऊंगा। तो कतर कहाँ पे लोकेटेड है? West coast of the Persian Gulf. अगर आप लोग एक मैप देखोगे ये वाला, तो एशिया का मैप है, इसके बाद इधर मिडिल ईस्ट का मैप आपको देखने को मिलेगा। तो इसी मिडिल ईस्ट में देखोगे तो यहाँ पर आपको कतर नज़र आएगा। अगर इसको और जूम कर लें तो यहाँ पर आपको कतर दिखाई पड़ता है, ठीक है ना। ये रहा कतर।
पीछे सऊदी अरेबिया, इधर यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और ये रहा पर्शियन गल्फ। तो कतर का अगर आप लोग नॉर्थ वेस्ट वाला थोड़ा सा हिस्सा देखोगे, है ना, तो वहाँ पर आपको ये पर्शियन गल्फ देखने को मिल जाता है। क्लियर बात हो गई। तो यहाँ पर आप लोगों ने पर्शियन गल्फ को भी देख लिया। पर्शियन गल्फ बिल्कुल आपको कतर के जस्ट बराबर में देखने को मिलता है। बाकी कतर की बॉर्डर के बारे में बात करें तो कतर का बॉर्डर यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के साथ में है और साथ ही साथ में सऊदी अरेबिया के साथ में है। अब कहाँ कहाँ पर है, तो ये यहाँ पर आपको कतर देखने को मिलेगा। इधर से बॉर्डर लगता है सऊदी अरेबिया का और यहाँ से आप देख पाओगे बॉर्डर लगता है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का। क्लियर बात हो गई। फिर उसके बाद में आपको ध्यान रखना है, एक आइलैंड कंट्री है बहरीन। बहरीन यहाँ पे कतर से लगभग 40 किलोमीटर दूर नॉर्थ वेस्ट वाले रीजन पर स्थित है। तो यहाँ पर अगर मैं आपको मैप दिखाऊं एग्जैक्टली, तो एग्जैक्टली यहाँ पर ये कतर है। कतर से थोड़ा सा नॉर्थ वेस्टर्न साइड में चलोगे तो इधर 40 किलोमीटर दूर जाने पर बहरीन आपको यहाँ पर ये एग्जैक्टली देखने को मिल जाता है। कतर की कैपिटल क्या है? दोहा, ये आप लोग को यहाँ पर पता ही है। क्लियर बात हो गई। अब आगे आते हैं। अब कतर के कुछ ज्योग्राफिकल फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना। कतर का जो एरिया है बिल्कुल फ्लैट है, लो लाइंग डेजर्ट एरिया आपको देखने को मिलेगा। उससे भी बहुत इंपॉर्टेंट बात, इस वाले पॉइंट को नोट डाउन कर लेना। ये पॉइंट क्या बोलता है? अबू अल बॉल हिल। अब यहाँ पर ये जो हिल है ना, ये बेसिकली आपको कतर का एक हाईएस्ट पॉइंट देखने को मिलेगा। तो कतर के अंदर एक हाईएस्ट पॉइंट, एक सबसे ऊंचा एरिया या सबसे ऊंची जगह पर स्थित जो पॉइंट है ना, वो बेसिकली अबू अल बॉल हिल आपको देखने को मिलेगा। नाम जरूर से ध्यान रखना। प्लस यहाँ पे कतर में कोई भी इंपॉर्टेंट सॉरी कोई भी परमानेंट बॉडीज आपको नहीं देखने को मिलती हैं फ्रेश वाटर की, तो वो ये भी बात देखने को मिलेगी। इसको ध्यान रखो ना रखो चलेगा, लेकिन बॉर्डर ज़रूर से ध्यान रखना। बॉर्डर के साथ साथ पर्शियन गल्फ आपको बराबर में देखने को मिलेगा, वो ध्यान रखना है। साथ ही साथ में आपको ये अबू अल बल हिल के बारे में ध्यान रखना है। क्लियर हो गई बात? तो ये बात हो जाती है हमारे कतर के बारे में। चलो आगे आते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट प्लेस यहाँ पर न्यूज़ में क्या है? दूसरा इंपॉर्टेंट प्लेस है कजाकिस्तान। कजाकिस्तान की कैपिटल है नूर सुल्तान। अभी मैंने आपसे पूछा भी था, न्यूज़ में था ये, है ना। तो कजाकिस्तान ने अभी करा क्या है, इन्होंने बोला कि हम लोग अपने कैपिटल का नाम चेंज कर देंगे और नूर सुल्तान से अस्तना कर देंगे नाम। इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है। तो नूर सुल्तान से नाम बदलकर इसका अस्तना कर दिया जाएगा। कजाकिस्तान एक सेंट्रल एशियाई देश है, आपको पता होगा। सेंट्रल एशिया के अंदर टोटल पाँच कंट्रीज आती हैं। वो कौन कौन सी कंट्रीज़ है वो सब अभी मैं आपको बताऊंगा। अभी फ़िलहाल हम लोग कुछ डेटा को देखते हैं। कजाकिस्तान सेंट्रल एशिया का एक सबसे बड़ा देश कहलाता है। अगर आपसे क्वेश्चन बन जाए सेंट्रल एशिया का सबसे बड़ा देश कौन सा है, तो वह है कजाकिस्तान। ये कहलाता है पूरा का पूरा सेंट्रल एशिया। सेंट्रल एशिया के अंदर मैंने जैसे बोला टोटल आपको पांच देश देखने को मिलेंगे। और वो पांच देश कौन कौन से हैं, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है कजाकिस्तान। ये एरिया वाइज देखोगे तो पूरे सेंट्रल एशिया में सबसे बड़ा है। फिर उसके बाद में आप देख पाओगे उज़्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान। ये टोटल आपको पांच देश देखने को मिलते हैं सेंट्रल एशिया के अंदर में। क्लियर बात हो गई।
चलो आगे आते हैं। अब उसके बाद में ये ध्यान रखना, ये तो सेंट्रल एशिया के अंदर सबसे लार्जेस्ट कंट्री है। दूसरा पॉइंट, दुनिया के अंदर नवे नंबर पर आने वाला सबसे लार्जेस्ट कंट्री है कजाकिस्तान। सेंट्रल एशिया वाला पॉइंट क्लियर हुआ। अब दूसरा पॉइंट ये ध्यान रखना, दुनिया में नवे नंबर पर आने वाला सबसे लार्जेस्ट कंट्री आपको देखने को मिलेगा। हम लोग एरिया वाइज बात कर रहे हैं। क्लियर हो गई। अब लोकेशन को अगर हम लोग देखें तो लोकेशन में ध्यान रखना, जो नॉर्थ वेस्ट वाला हिस्सा है, नॉर्थ वाला हिस्सा है, वहाँ पे रशिया देखने को मिलेगा, ईस्टर्न साइड में चाइना देखने को मिलेगा और सदर्न साइड में किर्गिस्तान और उज़्बेकिस्तान देखने को मिलेगा। अब इसको थोड़ा मैप में देख लेते हैं, क्योंकि पढ़ने से हवा हवा में बात नहीं होगी अच्छे से, ठीक है ना। इसको मैप में देखो, कजाकिस्तान आपको यहाँ पर नजर आएगा। मैंने आपको बताया नॉर्थ वाले रीजन में आपको रशिया देखने को मिल जाएगा, ऊपर नॉर्थ वाला हो गया, नीचे आपको साउथ वाला रीजन देखने को मिलेगा। और अभी मैंने आपको बताया कि साउथ के अंदर आपको यहाँ पे उज़्बेकिस्तान और किर्गिस्तान देखने को मिलेगा। देखो ये दोनों कजाकिस्तान के साथ में बॉर्डर शेयर कर रहे हैं, क्लियर हो गया। और इधर यहाँ पर ईस्टर्न साइड में आपको इधर चाइना देखने को मिल जाएगा। तो ये कुछ कंट्रीज़ हैं जो कि कजाकिस्तान के साथ में बॉर्डर को शेयर करती हैं। और यहीं पर बराबर में अरल सी भी है, अरल सी का नाम भी ध्यान रखना है, ठीक है ना। आगे आते हैं। फिर उसके बाद में बताया गया कजाकिस्तान के अंदर हाईएस्ट पॉइंट कौन सा है। अभी हम लोगों ने कतर का हाईएस्ट पॉइंट देखा था, कतर का हाईएस्ट पॉइंट था अबू अल बॉल हिल। लेकिन अभी हम लोग बात करते हैं कजाकिस्तान के हाईएस्ट पॉइंट की, तो कजाकिस्तान के अंदर हाईएस्ट पॉइंट है माउंट खंतेंगरी। कौन सा? माउंट खानतेंगरी, नाम यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। बाकी मैंने आपको अरल सी अभी दिखा दिया है, अरल सी और कैस्पियन सी दोनों ही आपको यहाँ पर बराबर बराबर में देखने को मिलेगा, जैसे कि इस वाले पर्टिकुलर मैप में आपको नजर आएगा। मैं एक सेकंड में क्लियर कर देता हूँ थोड़ा सा, एक सेकंड को। तो यहाँ पे आप लोग देख पाओगे ये रहा कैस्पियन सी, है ना। कैस्पियन सी के साथ में भी कजाकिस्तान बॉर्डर को शेयर करता है और अरल सी के साथ में भी कजाकिस्तान बॉर्डर को शेयर करता है। तो ऐसे क्वेश्चन भी बन जाते हैं। क्लियर हो गई बात। इधर आपको यहाँ पर लेक बालकाश भी देखने को मिलेगा, तो लेक बालकाश का नाम भी यहाँ पर ध्यान रख सकते हो। चलो आगे आते हैं उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। नेक्स्ट यहाँ पे इंपॉर्टेंट प्लेस क्या है, तो अगला प्लेस है साउथ कोरिया। साउथ कोरिया को न्यूज़ में बहुत तेज़ी से कवर किया गया था। अब रीज़न क्या था, क्योंकि साउथ कोरिया ने क्या किया, गूगल और मेटा के ऊपर फाइन किया। किस चीज़ को लेकर कि इन गूगल ने और मेटा ने साउथ कोरिया के सिटीज़न की जो प्राइवेसी है उसको वॉयलेट किया है। उस चक्कर में यहाँ पर साउथ कोरिया न्यूज़ में बना हुआ था। अब साउथ कोरिया की कैपिटल आपको सियोल देखने को मिलती है, ठीक है ना। तो साउथ कोरिया कहाँ पर प्रेजेंट है एग्जैक्टली आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। साउथ कोरिया के ऊपर नॉर्थ कोरिया है, अभी मैं आपको थोड़ा डिटेल से बताऊंगा। लेकिन अब यहाँ पे पहले पॉलिटिकल फीचर्स को देखते हैं। साउथ कोरिया की जब हम लोग बात करते हैं ना, तो इसके अराबर बराबर में दो सी देखने को मिलता है, दो समुद्र अलग अलग नाम से जाने जाते हैं। एक सी ऑफ जापान है जो कि साउथ कोरिया के ईस्टर्न साइड में है और वेस्टर्न साइड में येलो सी है। अभी नहीं समझ में आएगा। अब इस वाले पिक्चर को देखो, यहाँ पर आपको साउथ कोरिया नजर आएगा। साउथ कोरिया की कैपिटल सियोल यहाँ पर नजर आती है। और जैसे मैंने आपको बताया साउथ कोरिया के ईस्टर्न साइड में ये वाला ईस्ट साइड हो गया, ये ऊपर नॉर्थ हो गया, नीचे साउथ हो गया और इधर वेस्ट हो गया।
तो ईस्टर्न साइड में क्या है? सी ऑफ जापान, और वेस्टर्न साइड में क्या है? येलो सी। क्लियर हो गई बात। नॉर्थ साइड में आपको एग्जैक्टली नॉर्थ कोरिया ही देखने को मिल जाता है, ये हम लोगों ने कवर किया। अब नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया बीच में डिवाइड हुए हुए हैं, उनके बीच में एक लाइन है जिसको हम लोग मिलिट्री डिमार्केशन लाइन के नाम से जानते हैं। वो लाइन कौन सी है? तो आप एग्जैक्टली देखोगे ऊपर नॉर्थ कोरिया है, नीचे साउथ कोरिया है, इनके बीच में यहाँ पर एक मिलिट्री डिमार्केशन लाइन है जिससे यहाँ पर ये दोनों बटे हुए हैं। नहीं तो फिर अगर आप लोग ऊपर से देखोगे तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ये दोनों कंट्रीज नज़र आती है, नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया, बीच में इनके मिलिट्री डिमार्केशन लाइन है। आ गई बात क्लियर। अब आगे आते हैं। फिर उसके बाद में आप देखोगे ना यहीं पर कोरियन स्ट्रेट भी नज़र आता है। कोरियन स्ट्रेट कहाँ पर है? ये देखो, नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के नीचे आपको कोरियन स्ट्रेट देखने को मिलता है। स्ट्रेट क्या है? स्ट्रेट एक ऐसा रास्ता है जो कि दो बड़े बड़े समुद्र के हिस्सों को कनेक्ट कर रहा है। यहाँ पर येलो सी हो गया, ये हो गया सी ऑफ जापान, इन दोनों को कनेक्ट करता हुआ नजर आता है कोरियन स्ट्रेट, ठीक है ना। यहाँ से आप लोग इस स्ट्रेट से निकलकर इस पर्टिकुलर एरिया में जा सकते हो। ये बात भी आप लोगों ने अच्छे से देख ली। अब आगे आते हैं। अब जोग्राफिकल फीचर्स के बारे में बात करें, ये मैंने आपको बता दिया। यहाँ पे अब एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, जब हम लोग साउथ कोरिया की बात करते हैं ना, तो साउथ कोरिया में जो सदर्न पार्ट है, बिल्कुल निचला हिस्सा, वहाँ पर माउंटेन्स पाए जाते हैं। उसमें से एक माउंटेन चर्चा में था पिछले साल, वो था सोबेक माउंटेन। तो सोबेक माउंटेन आपको देखने को मिलेंगे। अगर क्वेश्चन में जाए सोबेक माउंटेन कहाँ पर पाए जाते हैं, तो वो साउथ कोरिया में पाए जाते हैं। क्लियर हो गई बात। उसके साथ साथ ये मैंने आपको देखो बता ही दिया है कि कौन कौन से एरियाज इसके आसपास नज़र आते हैं। आगे आते हैं। उसके बाद अगला इंपॉर्टेंट जो प्लेस है वो है एजरबाईजान। एजरबाईजान और अर्मीनिया का रिसेंटली डिस्प्यूट होता है, विवाद होता है, आपको पता है, जिसकी वजह से एजरबाईजान न्यूज़ में बना हुआ है। तो एजरबाईजान का कैपिटल है बाकू। अभी क्या हुआ, रिसेंटली इन दोनों के बीच में क्लैश हो गया एजरबाईजान और अर्मीनिया के बीच में, that is why यहाँ पर ये न्यूज़ में बन गए थे। अब जब हम लोग एजरबाईजान की बात करते हैं तो आपका अर्मीनिया भी कवर हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों कंट्रीज आपस में लगती हैं, ऐसे आप लोग देख पाओगे। इधर अर्मीनिया है तो इधर एजरबाईजान है, ठीक है ना। अगर हम लोग बाउंड्रीज की बात करें तो ये जो कंट्रीज है ना, ये आपको काकेशस रीजन में देखने को मिलती हैं। काकेसस रीजन आपको ये वाला रीजन देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पर है ना, इसका नाम जो काकेसस है ये क्यों पड़ा है, क्योंकि यहाँ पर काकेसस की पहाड़ियाँ फैली हुई हैं। ये आपको काकेसस माउंटेन रीजन देखने को मिलेगा, है ना। ये पूरा का पूरा ग्रेटर रेंज है इस माउंटेन का, है ना। ये लेसर रेंज है। जब इस रेंज को देखते हो तो ये जो रेंज है ना, ये एजरबाईजान तक जाता है। ऊपर यहाँ पर काकेसस की पहाड़ियाँ हैं, नीचे आपको यहाँ पर काकेसस, काकेसस की यहाँ पर कुछ लेसर रेंज देखने को मिल जाती हैं। तो ये दोनों रेंजेस के बीच में यहाँ पर अर्मेनिया है और इधर आपको एजरबाईजान देखने को मिलेगा। तो ये जो रीजन है ना, ये काकेसस रीजन के नाम से ही जाना जाता है, इस वजह से आपको ध्यान में रखना है। अब जब हम लोग बात करते हैं एजरबाइजान की, तो एजरबाइजान के आसपास कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं? देखो एजरबाइजान के ईस्टर्न साइड में कैस्पियन सी है, सदर्न साइड में ईरान है, वेस्ट साइड में अर्मेनिया है और नॉर्थ साइड में जॉर्जिया और रशिया है। अगर अब हम लोग इसको मैप में देखें तो कुछ इस प्रकार से नजर आएगा, ठीक है ना। ईस्टर्न साइड में क्या हो गया, कैस्पियन सी हो गया, नॉर्थ साइड में यहाँ पर रशिया हो गया, इधर जॉर्जिया हो गया, फिर इधर आप लोग देखोगे वेस्ट साइड में तो इधर अर्मेनिया हो गया, है ना। फिर उसके बाद में नीचे आप देखोगे तो यहाँ पर ईरान हो गया। तो ये कुछ देश हैं जो कि एजरबाइजान के साथ में बाउंड्रीज़ को शेयर करते हैं। क्लियर हो गई बात? तो ये कंट्रीज़ के नाम ज़रूर से ध्यान रखना, बॉर्डरिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। बाकी मैंने आपको पहले भी पढ़ा रखा है कि इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में भी लड़ाई हुई है, जिस वजह से ये न्यूज़ में है। लड़ाई क्यों हुई है, उसके पीछे का रीज़न है एक पर्टिकुलर छोटा सा हिस्सा, एक ज़मीन का टुकड़ा है जिसका नाम है नागोर्नो काराबख। नागोर्नो काराबख कहाँ पर है तो इसको भी देख लेते हैं। ये रहा अर्मेनिया, ये रहा एजरबाइजान, इसके बीच में जो ऑरेंज कलर का आपको हिस्सा नजर आ रहा है यह है नागोर्नो काराबख। इसी को लेकर लड़ाई चल रही है। अर्मेनिया बोलता है ये मेरा हिस्सा है, एजरबाइजान बोलता है ये मेरा हिस्सा है। अगर आप लोगों को ये पूरी लड़ाई समझनी है, कॉन्फ्लिक्ट समझना है, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, ये अगली बार क्वेश्चन बन सकता है। जैसे अभी यहाँ पर श्रीलंकन क्राइसिस न्यूज़ में था तो श्रीलंकन क्राइसिस को लेकर क्वेश्चन आ गया, तो वैसे यहाँ पर अर्मेनिया एजरबाइजान के डिस्प्यूट को लेकर क्वेश्चन बन सकता है। तो अर्मेनिया एजरबाइजान का जो भी विवाद है वो पूरा विवाद मैंने यूट्यूब पर अपलोड कर रखा है सेपरेटली। करना क्या है, यूट्यूब पर जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Armenia versus Azerbaijan by Deepak Yadav education, आपको थोड़े से समय में वो पूरा का पूरा डिस्प्यूट क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। उसको हाथों हाथ क्लियर कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है वो। फिर आगे आते हैं, अब ज्योग्राफिकल फीचर्स के बारे में बात करें तो मैंने आपको बता ही दिया है, काकेसस की जो ये पहाड़ियाँ हैं वो यहाँ पर फैली हुई हैं। जो हायर रेंज और लेसर रेंज है वो आपको ऊपर नीचे देखने को मिलती हैं, जो मैंने भी आपको मैप में दिखाया। बाकी एजरबाइजान के अंदर जो ऊंचाई वाले पीक आपको देखने को मिलते हैं, ऊंचे वाले जो पॉइंट देखने को मिलते हैं वो बहुत सारे हैं, अलग अलग नाम से जाने जाते हैं, जैसे कि बाजार दोयुजू हो गया, साखदक हो गया, तूफान हो गया। ये कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट पार्ट हैं ग्रेट काकेसस रेंज के, ठीक है ना। बाकी एजरबाइजान के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट नदियाँ देखने को मिलती हैं। मेजर रिवर के अंदर पहला आपको रिवर देखने को मिलेगा कुरा। कुरा यहाँ पर सबसे लंबी नदी है एजरबाइजान की। तो क्वेश्चन बने कुरा क्या है, नदी है, एजरबाइजान के अंदर स्थित है, और अरास भी आपको यहाँ पर एजरबाइजान में देखने को मिलती है। तो ये दो पर्टिकुलर मेजर रिवर्स जो कि एजरबाइजान में पाई जाती हैं, ये बात हो गई। और इसके बगल में ही अर्मेनिया है, तो यहाँ पर साथ ही साथ आप इसकी लोकेशन भी देख सकते हो। नाउ आज का जो लास्ट लोकेशन है इसको भी फटाफट कवर कर लेते हैं। ये लोकेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे एक लेक के बारे में, एक झील के बारे में। इसका नाम है मानसबल लेक। तो 33 साल बाद जो मानसबल लेक है ना, इसको नेशनल कैडेट कॉर्प्स के लिए ओपन किया गया है। इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में था। तो आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि यहाँ किसके लिए ओपन किया गया है, आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा ये तो न्यूज़ है, इसका बैकग्राउंड से क्वेश्चन बनेगा जैसे हर बार बनता है। तो मनसबल जब लेक की बात करते तो यहाँ पर इसका एक पर्टिकुलर मैप, कोई डिटेलिंग वाला मैप मिला नहीं है, that is why यहाँ पर सिर्फ इतनी जो बात लिखी हुई है ये आपको ध्यान में रखनी है। ये जो लेक है ना, ये आपको झेलम वैली पर लोकेटेड देखने को मिलेगी, यानी कि श्रीनगर का जो नॉर्थ वाला रीजन है वहाँ पर।
उसके साथ साथ ये जो लेक, ये जो झील है, इसको हम लोग बर्ड्स पैराडाइज के नाम से भी जानते हैं। तो क्वेश्चन बने बर्ड्स पैराडाइज क्या है, तो वो है मनसबल लेक। और इंडिया की सबसे गहरी लेक, इंडिया की सबसे गहरी झील कौन सी है, वो भी यहाँ पर मनसबल झील है। प्लस ये जो मनसबल नाम है ना, ये बेसिकली यहाँ पर एक डेरिवेटिव है लेक मानसरोवर का। अब तो ये लेक मानसरोवर की कॉपी देखने को मिलती है, ये मनसबल, ये आपको ध्यान रखना है, जो नाम मनसबल है ये बेसिकली लेक मानसरोवर का डेरिवेटिव है। बाकी लोकेशन मैंने आपको बताई दी है, लोकेशन ध्यान रखना श्रीनगर के नदन हिस्से में झेलम वैली पर लोकेटेड है, बर्ड्स पैराडाइज के नाम से भी जाना जाता है और एक डीपेस्ट लेक ये कहलाती है इंडिया के अंदर में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस थी। I hope आपको बहुत अच्छे से क्लैरिटी मिल चुकी है। ज़्यादा कुछ लंबा वीडियो नहीं बना है, लेकिन क्वालिटी वाला वीडियो बना है। अब देखो यहाँ पे हुआ क्या था, ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस थी जो कि न्यूज़ में थी। अगर मैं इसके अलावा कुछ भी ज़बरदस्ती ऐड करता तो वो काम का नहीं होता। ये ऐसी न्यूज़ थी जो कि बहुत ही ज़्यादा, मतलब आप कह सकते हो करंट इशू में चर्चा में थी, और ये कम इशू थे थोड़े बहुत, क्योंकि आजकल बीच में कोई भी ऐसी इंपॉर्टेंट प्लेसेस ज़्यादा न्यूज़ में देखने को मिली नहीं थी। तो जितनी भी न्यूज़ में थी वो सब कंपाइल करके आपके साथ में डिस्कस कर दी गई हैं। पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दूंगा, मेक श्योर करना पीडीएफ को डाउनलोड कर लो। बाकी जैसा हमारा पूरा का पूरा महीना कंप्लीट होता है ना, तो पूरे महीने की जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं वो सब भी मैं एक बार में कंपाइल करके अपलोड कर दूंगा, तो आपको वहाँ से भी बेनिफिट मिल जाएगा। नाउ मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।